हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का न्यू वर्ल्ड टेक में स्वागत है। दोस्तों, आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है, अप्रैल 2020 के महीने में बम्पर भर्तियां आ चुकी है। जी हां दोस्तों, प्रूफ के साथ आपको बताएंगे एक लाख चालीस हजार पदों पर यह बम्पर भर्ती आ चुकी है। सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन दिखा देते हैं। ये रहा ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि जारी कर दिया गया है। जी हां दोस्तों, अगर आप आठवीं पास हैं, दसवीं पास हैं, बारहवीं पास हैं या फिर ग्रेजुएट पास हैं किसी भी सब्जेक्ट में, तो आप सभी कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं इन बम्पर भर्तियों के लिए। ऑल ओवर इंडिया की जॉब है, भारत में किसी भी राज्य में आप रहते हो, चाहे राजस्थान, गुजरात, यूपी, पंजाब, हरियाणा, तो आप सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हो। मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात यह है दोस्तों, इस वैकेंसी में से कुछ ऐसी वैकेंसी है जिसमें आपकी एग्जाम नहीं होगी, सीधी भर्ती के तहत आपका सिलेक्शन होगा, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है। और एज लिमिट 18 से 55 साल है। अगर आपकी भी एज 18 से 55 साल है तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, भर्ती की आपको पूरी जानकारी मिलेगी। जी हां दोस्तों, इस साल 2020 की यह बम्पर भर्ती होने जा रही है फिर से अप्रैल के महीने में, जो कि एक लाख चालीस हजार पदों पर महाभर्ती है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सभी से शिकायत है, आप वीडियो देखते हैं पर लाइक नहीं करते और दोस्तों में शेयर भी नहीं करते, तो ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक कीजिएगा, लाइक में बिल्कुल भी कंजूसी मत कीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि आपके सभी दोस्तों को इस भर्ती की जानकारी हो और वो भी आवेदन कर सकें। और रोजाना सरकारी नौकरी खबर सबसे पहले पाने के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें। वीडियो के नीचे लाल बटन को दबा करके और घंटी का बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको रोजाना मिल सके। तो दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं अप्रैल 2020 के महीने की महाभर्ती की। आपको बता दें, आज इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए एक नहीं, दो नहीं, टोटल आठ बम्पर भर्तियों की जानकारी लेकर आया हूं। जी हां दोस्तों, अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से अलग अलग बम्पर भर्तियां आ चुकी है। तो चलिए आपको सीधा हमारी वेबसाइट की ओर लेके चलते हैं, जिसमें हम चर्चा करेंगे आज की बम्पर भर्तियों की। तो सबसे पहली जो भर्ती निकाली जा रही है एसएससी की तरफ से, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से, एमटीएस मल्टीटास्किंग स्टाफ के पदों पर महाभर्ती। आप देखते हैं लगभग 8000 पदों पर यह भर्ती देखने को मिल रही है। आवेदन केवल ऑनलाइन ही मांगे जा रहे हैं। जी हां दोस्तों, ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं। नोटिफिकेशन जारी हो चुका है इस भर्ती का, ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। और आपको बता दें, यहां पर सिलेक्शन प्रोसेस में आपकी रिटन एग्जाम होगी जो कि फेज वन और फेज टू के अकॉर्डिंग ही रहेगी। और सैलरी आपको मिल रही है बावन सौ से लेके बीस हजार दो सौ, जिसमें आपकी ग्रेड पे, ग्रेड पे जो है अठारह सौ की है, ठीक है। और एज लिमिट जो है यहाँ पर अठारह से पच्चीस साल है। उसके अलावा आयु सीमा में छूट लग से है रिजर्व कैंडिडेट्स के लिए। ऑल ओवर इंडिया की जॉब लोकेशन है। एप्लीकेशन फीस जो है जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपये है, वहीं एससी एसटी और फीमेल के लिए फ्री है। बाकी सभी कैंडिडेट्स को पेमेंट ऑनलाइन करना होगा, किसी भी माध्यम से आप करा सकते हैं। क्वालिफिकेशन योग्यता की बात करते हैं तो केवल दसवीं पास रखी गई है। अगर आप दसवीं पास हैं दोस्तों तो इस वैकेंसी के लिए जरूर अप्लाई कीजिएगा। आवेदन के लिए आपको बता दें कैसे आपको अप्लाई करना है, पूरी जानकारी यहां पर दी गई है। दो जून से लेकर पंद्रह जुलाई दो हज़ार बीस तक आवेदन चलेंगे। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, इन बम्पर भर्तियों के अलावा भी और भी बम्पर भर्तियां आ चुकी है। लगभग दो लाख पदों पर बम्पर भर्तियां आ चुकी है। तो इन भर्तियों के अलावा अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करें, गूगल में सर्च करके W W W dot tips viral buzz dot X Y Z. जैसे ही आप गूगल में सर्च करेंगे आप सीधा हमारी वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहां पर आप जाकर के सभी भर्तियों की जानकारी ले सकते हैं और आवेदन भी कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं सभी भर्तियों। और अब बात करते हैं दूसरी एक और महाभर्ती की जो निकाली जा रही है राजस्थान हाई कोर्ट की तरफ से। जी हां दोस्तों, राजस्थान हाई कोर्ट की तरफ से आज ही बड़ी भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हुआ है 1760 पदों का, ठीक है। और यहां पर आप देखते हैं जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट की वैकेंसी है, क्लर्क की है और जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी है। केवल आपको ऑनलाइन ही आवेदन करना होगा। आवेदन शुरू हो चुके हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपकी लिखित परीक्षा होगी, रिटन एग्जाम होगा। सैलरी आप देख सकते हैं 20,800 से 65,900 रुपये महीना रहेगी आपकी। एज लिमिट जो है 18 से 40 साल है। उसके अलावा भी आयु सीमा में छूट है। अगर आप रिजर्व कैंडिडेट्स हैं अर्थात एस सी एस टी के कैंडिडेट्स हैं तो आपके लिए आयु सीमा में छूट भी रहेगी। एप्लीकेशन फीस जो है जनरल ओबीसी के लिए पाँच सौ रुपये है, वहीं एस सी एस टी और एक्स सर्विसमैन के लिए साढ़े तीन सौ रुपये है। पेमेंट आपको ऑनलाइन कराना होगा किसी भी माध्यम से। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो अगर आप ग्रेजुएट हैं किसी भी सब्जेक्ट में, चाहे वो आर्ट्स हो, कॉमर्स हो, साइंस में तो बी बी टेक हो, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर कंप्यूटर की नॉलेज होना भी अनिवार्य है अगर आप क्लर्क की पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो। आवेदन करने की पूरी प्रक्रिया यहाँ पर दी गई है, कैसे आपको अप्लाई करना है। 30 मार्च से आवेदन शुरू हो रहे हैं। माफ कीजिएगा यहाँ पर प्रिंटिंग में थोड़ी मिस्टेक है। 30 मार्च से आवेदन शुरू होंगे, 27 अप्रैल लास्ट डेट है आवेदन करने की। लिंक यहाँ पर है नोटिफिकेशन के साथ में। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं तीसरे नंबर की एक और बम्पर भर्ती की जो निकाली जा रही है बिजली विभाग की तरफ से, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट की तरफ से। फील्ड असिस्टेंट की ट्रेनिंग की वैकेंसीज है। आप देख सकते हैं यहाँ पर 2900 पदों पर बम्पर भर्ती है। आवेदन केवल आपको ऑनलाइन ही करना होगा। और यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस में आपकी नॉर्मली फिजिकल टेस्ट होगी, उसके बाद आपका रिटन एग्जाम होगा। सैलरी आप देख सकते हैं 18,800 से लेके लगभग 60,000 रुपये महीना आपको सैलरी मिलेगी। एज लिमिट 18 से 30 साल है। उसके अलावा आयु सीमा में छूट अलग से है रिजर्व कैंडिडेट्स के लिए। एप्लीकेशन फीस जो है जनरल ओबीसी के लिए एक हज़ार रुपये है, वहीं एस सी एस टी के लिए पाँच सौ रुपये है। पेमेंट आपको ऑनलाइन करना होगा किसी भी माध्यम से। एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर टेंथ, ट्वेल्थ और आईटीआई मांगी जा रही है। आवेदन करने का पूरा प्रोसेस यहाँ पर दिया गया है। 24 मार्च से आवेदन शुरू हो रहे हैं, 23 अप्रैल 2020 लास्ट डेट है आवेदन करने की। आवेदन करने का लिंक यहाँ पर है नोटिफिकेशन के साथ में। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं चौथे नंबर की भर्ती की। दोस्तों ये जो वैकेंसी निकाली जा रही है सारी ऑल ओवर इंडिया की जॉब है, किसी भी राज्य में आप रहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगली भर्ती है चौथे नंबर की जो निकाली जा रही है दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी डीडीए की तरफ से। आप देख सकते हैं यहाँ पर भी बम्पर वैकेंसी है छह सौ उनतीस पदों पर। पटवारी की वैकेंसी है, माली की है, सर्वेयर की है, सुपरवाइजर की है, स्टेनोग्राफर की है, असिस्टेंट की है, डिप्यूटी डायरेक्टर की वैकेंसी है, प्लानिंग असिस्टेंट की है, सेक-, सेक्शन ऑफिसर की है। मतलब काफ़ी सारी वैकेंसीज यहाँ पर भी देखने को मिल रही है। केवल आपको ऑनलाइन ही आवेदन करना होगा। आवेदन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं।
एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर टेंथ, ट्वेल्थ और एनी ग्रेजुएट पास मांगा गया है। अगर आप किसी भी सब्जेक्ट में ग्रेजुएट हैं, अगर आप 10वीं पास हैं या 12वीं पास हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन करने का पूरा प्रोसेस यहाँ पर दिया गया है। 23 मार्च से आवेदन शुरू हो रहे हैं, 22 अप्रैल 2020 लास्ट डेट है आवेदन करने की। आवेदन करने का लिंक यहाँ पर है नोटिफिकेशन के साथ में। दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं पांचवें नंबर की एक और बड़ी भर्ती की जो निकाली जा रही है एमएमआरडीए मुंबई की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, ये भी बड़ी भर्ती देखने को मिल रही है। सेक्शन मैनेजर की है, चीफ ट्रैफिक कंट्रोलर की है, सीनियर सेक्शन इंजीनियर की है और सुपरवाइजर की वैकेंसी भी यहाँ पर देखने को मिल रही है। दोस्तों 15 टोटल वैकेंसी आउट की गई है। आवेदन केवल ऑनलाइन ही मांगे जा रहे हैं। सैलरी आपको 9,300 से 34,800 रुपये महीना मिलेगी। एज लिमिट मैक्सिमम 46 ईयर्स है। उसके अलावा आप जानकारी के लिए नोटिफिकेशन को विजिट करें। एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर डिग्री और डिप्लोमा है रिलेवेंट डिसिप्लिन में और आवेदन करने की पूरी प्रक्रिया यहाँ पर दी गई है, कैसे आपको अप्लाई करना है। 19 मार्च से आवेदन शुरू हो चुके हैं, 17 अप्रैल 2020 लास्ट डेट है आवेदन करने की। आवेदन करने का लिंक यहाँ पर है नोटिफिकेशन के साथ में। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं छठे नंबर की एक और बड़ी भर्ती की जो निकाली जा रही है महाराष्ट्र की तरफ से, Maharashtra public service commission MPSC की तरफ से। इंजीनियरिंग सर्विसेज की वैकेंसी है, 217 टोटल वैकेंसीज है। केवल आपको आवेदन ऑनलाइन करना है। एज लिमिट 18 से 38 साल है। उसके अलावा आयु सीमा में छूट है रिजर्व कैंडिडेट्स के लिए। और एप्लीकेशन फीस यहाँ पर ओपन कैटेगरी के लिए तीन सौ चौहत्तर रुपये है, वहीं रिजर्व कैटेगरी के लिए दो सौ चौहत्तर रुपये है। पेमेंट आपको ऑनलाइन करना है, किसी भी मोड से आप अप्लाई कर सकते हैं, पेमेंट कर सकते हैं। और यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट है, रिलेवेंट डिसिप्लिन में अगर आप ग्रेजुएट पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन करने का पूरा प्रोसेस यहाँ पर दिया गया है। अठारह मार्च से आवेदन शुरू हो चुके हैं, सात अप्रैल दो हज़ार बीस लास्ट डेट है आवेदन करने की। आवेदन का लिंक यहाँ पर नोटिफिकेशन के साथ दिया गया है। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अपन सातवें नंबर की भर्ती की जो निकाली जा रही है म्युनिसिपल सर्विसेज कमीशन की तरफ से। दोस्तों यहां पर आपको बता दें ये भी बम्पर भर्ती है और यहां पर क्वालिफिकेशन कुछ भी नहीं मांगी गई है। अगर आप अनपढ़ भी हैं, बिना पढ़े लिखे हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको बताएंगे भर्ती की जानकारी। सबसे पहले आपको बता दें ये जो वैकेंसी निकाली जा रही है मजदूर कैटेगरी की वैकेंसी है आठ सौ अट्ठावन पदों पर, ठीक है। केवल आवेदन जो है ऑनलाइन ही मांगे जा रहे हैं। सिलेक्शन प्रोसेस में दोस्तों यहाँ पर बहुत ही नॉर्मल आपका रिटन एग्जाम होगा और इंटरव्यू में केवल आपके डॉक्यूमेंट चेक किए जाएंगे और कुछ आपसे सवाल किए जाएंगे, वो, वो भी काफी नॉर्मल होंगे। एज लिमिट आपकी अठारह से चालीस साल होनी अनिवार्य है। उसके अलावा अगर आप रिजर्व कैंडिडेट्स के हैं तो आपको आयु सीमा में छूट भी मिलेगी। और यहाँ पर एप्लीकेशन फीस जो है जनरल ओबीसी के लिए दो सौ बीस है, वहीं एससी एसटी और पीएच के लिए सत्तर है। पेमेंट आपको ऑनलाइन ही कराना होगा, ठीक है। और यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन के लिए कोई भी क्वालिफिकेशन मेंशन नहीं कर रखी है क्योंकि यहाँ पर क्वालिफिकेशन मांगी ही नहीं गई है। लेकिन फिर भी अगर आप आठवीं पास, पाँचवीं पास, दसवीं पास, बारहवीं पास या ग्रेजुएट है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर केवल आपको बंगाली, इंग्लिश और यहाँ पर जो लोकल लैंग्वेज है हिंदी, उर्दू, ओडिया और नेपाली जो लैंग्वेज है वो आना आपको अनिवार्य है, ठीक है। इनमें से कोई भी एक लैंग्वेज आना आपको जरूरी है, ठीक है। आवेदन करने की पूरी प्रक्रिया यहाँ पर दी गई है। ग्यारह मार्च से आवेदन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, पंद्रह अप्रैल दो हज़ार बीस लास्ट डेट है आवेदन करने की। आवेदन करने का लिंक यहाँ पर है नोटिफिकेशन के साथ में। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं। फाइनली हम बात कर रहे हैं आठवें नंबर की फाइनल वैकेंसी की जो निकाली जा रही है बीपीएससी की तरफ से। आप देखते हैं असिस्टेंट प्रोसिक्यूशन ऑफिसर की वैकेंसी है और यहाँ पर बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से जारी की गई है। पाँच सौ तिरपन टोटल वैकेंसीज हैं और आपको आवेदन जो है केवल ऑनलाइन ही करना होगा। सिलेक्शन प्रोसेस में आपकी रिटन एग्जाम है, उसके बाद आपकी इंटरव्यू भी है। सैलरी आपको एज पर रूल्स के अकॉर्डिंग दी जाएगी बीपीएससी के द्वारा और यहाँ पर एज लिमिट जो है 21 से बयालीस साल है और यहाँ पर एप्लीकेशन फीस जो है अदर्स के लिए सिक्स हंड्रेड रुपीज़ है, बाकी एस सी, एस टी और पी एच और वुमेन्स के लिए यहाँ पर वन फिफ्टी रुपीज़ है। पेमेंट आपको ऑनलाइन ही कराना होगा, किसी भी माध्यम से आप करा सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर डिग्री मांगी गई है लॉ के अंदर। अगर आप डिग्री क्वालिफाइड हैं लॉ में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन करने की पूरी प्रक्रिया यहाँ पर दी गई है। आवेदन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, इसकी लास्ट डेट बढ़ा करके 27 मार्च कर दी गई है। आवेदन करने का लिंक भी यहाँ पर। तो दोस्तों ये थी आज की आठ बम्पर भर्तियां। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा और इन सभी के अलावा और भी बम्पर भर्तियां हैं उनकी जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट को जरूर विजिट कीजिएगा W W W dot tips viral buzz dot X Y Z. यहाँ पर आप जाकर के भर्तियों की जानकारी ले सकते हैं, आवेदन भी कर सकते हैं और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।